धर्ती पर स्रिप इंसान ही नहीं जो खुद के लिए सपनों का महल बनाते हैं बलकि हमारे जंगल की दुनिया भी ऐसे कई बहतरिन आर्गिटेक्स से भरी पड़ी है जिने मास्टर वेल्डर आप एनिमल किंग्डम कहना शायद गलत नहीं होगा ये जीब जनतु भी हम इंसानों की तरह अपने लिए बहतरिन घर बनाना बखु भी जानते हैं और इनकी अध्वुत कारिगरी को देखकर आप भी धोका खा जाएंगे और ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि इस यूनिक स्ट्रेक्चर को क्या बाके इन जीवों ने बनाया है या फिर किसी एक्सपर्ट आर्किटेक्ट ने तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज की इस बहत अमेजिंग वीडियो को जिनमें हम आपको एनिमल किंग्डम के कुछ ऐसे क्रियेचरों से रूवरू कराएंगे जिनकी अद्बुत कारिगिरी सच में काबलिये तारीफ है बीबर आंट चीटी अपने महनत के दम पर बड़ी से बड़ी कॉलोनी बसाने के लिए जानी जाती है लेकिन बीबर आंट चीटी बाकिस सभी फिरजातियों से काफी अलग होती है क्योंकि ये जमीन पर रहने की बजाए पेडों पर रहना अधिक पसंद करती है और अपने लिए एक शांदर घोंसला भी बनाती है जिसके लिए इसे लार्वा सिल्खी की जरुवत पड़ती है सेंट्रल एशिया और साउथ इस्ट एशिया में पाए जाने वाली बीबर आंट की आबादी काफी जादा है और अपने इसी तादात के चलते ये चीटी लार्वा सिल्ख से पत्तों की बुनाई करती है और अपने लिए एक बहत खूब सूरत महल तयार करती है हाला कि आबादी अधिक होने की वज़ा से इन चीटीों का एक घोसले में रहना काफी मुस्किल होता है लेकिन बीबर आंट सों से अधिक घोसलों का निर्मान करके एक बड़ी कॉलोनी बसाती है और इनके घोसले इतने बजबूत होते हैं कि तेज बारिश कभी इनके घोसलों पर असन नहीं होता है साइस में छोटे होने के बाबजूत इस जीप की ये कावलियत वाके कमाल की होती है क्योंकि ये चीटिया अपने घोसले का निर्माण कुछ इस तरह से करती है कि कोई भी सिकारी इनके भीता ना घुस पाए घोसला चारो तरब से बंद होता है और उसका मुए छोटे से छेश से खुला होता है जिससे ये चीटिया अंदर बहार जा पाती है ऐसे में अगर गलती से कोई छोटा जीब इनके घोसले में घुस जाता है तो फिर उसका बचपाना बिल्कुल नामुम्किन होता है क्योंकि घोसले के अंदर मौजूस कीटिया उस पर तूट पड़ती है और कुछी पल में उसे अपना शिकार बना लेती है हमिंग बर्ड छोटी से दिखने वाली हमिंग बर्ड का घोसला भी एक छोटे कब जैसा होता है जिसे फीमेल हमिंग बर्ड दिन में कई घंटे काम करके बड़ी महनस से बनाती है और इस घोसले को बनाने में लगबग 5-7 दिन का समय लगता है हमिंग बड घोसले को जमीन से 10-40 फिट की उचाई पर पेडों की पतली डाली, रैशम और मकडी की जाली की मदद से बनाती है और फिर घोसला तयार हो जाने के बाद इसे बाहर की तरफ से हरी पत्कियों से ढग देती है ताकि ये पेड़ पर आसानी से दिखाई न दे हमिंग बड का ये घोसला बहुत ही अधिक मुलायम होता है इसकी सबसे खास बात तो ये होती है कि ये स्रेचवल यानी लचीला होता है यही वज़ा है कि ये घोसले में हमिंग वर्ड की बच्चे जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं वैसे वैसे घोसले का आकार भी अपने आप बड़ा होता चला जाता है कॉमन टेलर वर्ड बिल्कुल गोरेये की तरह दिखने वाला ये पक्थी ज़ददर हरी बरी जगा जैसे कि जंगल गाडन के आसपास फाय जाते हैं ये अपना घोसला पेड़ों के पत्तों से बनाते हैं जो वाकए कमाल की कारेगरी है दरअसल कॉमन टेलर वर्ड अपना घोसला बनाने के लिए सबसे पहले पत्ते के किनारे पर अपनी चोश से छेट करती है उसके बाद मकड़ी के जाले से उसकी सिलाई करती है और फिर उसके बाद ये पक्ची उस घोसले के अंदर मुलाइम सिल्क रख देते हैं घोसला बनाने की यह कारेगरी देखने में सचमच काफी अद्बुत होती है। यही कारणे की पत्तों को सिलकर घोसला बनाने के इस अद्बुत टेलेंड की वज़ा से इस पक्षी का नाम टेलर वर्स रखा गया है। बी यानी की मदुमक्की इसके बारे में आपने ये कहबात तो जरूर सुनी होगी कि इसके चत्ते में कभी हाथ नहीं डालना चाहिए, नहीं तो लेने के देने पड़ जाएंगे। खेर ये तो ही कहबत की बात लेकिन हकीकत पर देखा जाए तो मदुमक्की का चत्ता सिर्फ एक छत्ता भर नहीं होता बलकि इसमें रहने वाली हजारों मदुमक्यों का घर भी होता है जिसमें मदुमक्यों की पूरी लाइफ कर जाती है और अगर मदुमक्य के छत्ते के अंदूरी स्ट्रेक्चर की बात करे तो यह अपने आप में बहुत कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रेक लेकिन सिर्फ लेड वर्ड एक ऐसा पक्ची है जो इटेबल नेस्ट बनाता है जिसे खाया भी जा सकता है सिर्फ लेड वर्ड साउथ एशिया यानि की भारत के अंदमा निकोवार इलाके में पाये जाते हैं यह पक्ची अंदेरी गुफाओं में अपना घोसला बनाते हैं और उनके घोसले के साइज छोटे पॉकिट जैसे गुफा के दीवारे पर लगे होते हैं सिर्फ लेड बर्ड अपना घोसला अपनी सलाईवा यानि की लार से बनाती है इसी वज़ासे इसे खाया भी जा सकता है हाला कि जब भी सनलाइट इन घोसलों पर पड़ती है तब य राइट गोल्ड की तरह चमकने लगते हैं और आप इस बात को जानका दंग रह जाएंगे कि इन घोसलों की कीमत लाखों में होती है यही बजाए कि दिन प्रति दिन सिर्फ लेड वर्ड की प्रजातिक खत्म होती जा रही है ग्रेट हॉन्विल आम तोर पर इंडिया, नेपाल और भुटान जैसे देशों में पाय जाने वाले ग्रेट हॉन्विल की चोच काफी लंबी घुमाबदर और मजबूत होती है यह पक्ची घोसला बनाने के लिए पेड़ों के खोकले इससे के इस्तमाल करते हैं यहां आसानी से छेद बनाकर गोसला बनाया जा सकता है इसका गोसला पूरी तरह से बंद होता है जिसे बाहर की कीचर से कवर किया जाता है और सिर्फ एयर पास होने के लिए और खाना देने के लिए एक छोटी सी जगा होती है अंडे देते समय फीमेल हॉर्ण बिल नेस्ट के अंदर पूरी तरह से नहीं हो जाते लगबग तीन महीनों तग ये अपने घोसले में कैद रहती है और इस दोरान मेल हॉर्ण मिन बच्चों के लिए और फीमेल हॉर्ण मिन के लिए खाला लाने का काम करता है आज की वीडियो में बस इतना ही और अगर आप दुनिया के 5 सबसे बड़े साप देखना चाते हैं ये दुनिया की 5 सबसे बड़ी मचलियां देखना चाते हैं तो आप हमारी ये वीडियो देख सकते हैं और अगर वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें और चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल न भूलें जैहिंद